हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो आपके समक्ष टॉपिक प्रस्तुत हुआ है, कई मानने में काफ़ी महत्वपूर्ण है हर एक एग्जाम व्यू से, ठीक है। इसमें हम हर एक बात पे विस्तार पर चर्चा करेंगे और वो सारे जो है पहलू पर विचार करेंगे जो अब तक अछूता था। तो चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है।
यहाँ पर जो हम कर रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण है औद्योगीकरण। औद्योगीकरण के अंतर्गत हमने हर एक बात को यहाँ एनालाइज करना है और ये आपके प्रोजेक्ट के लिए भी रहेगा महत्वपूर्ण, असेसमेंट के लिए भी महत्वपूर्ण रहेगा और इवन क्वेश्चन आंसर के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा हर एक क्लास के बच्चों के लिए जिनके सब्जेक्ट में औद्योगीकरण है। ये देखा जाए तो बारहवीं क्लास में काफ़ी और महत्वपूर्ण रहता है और बीए वाले क्लास के बच्चों के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है, इवन कि एमए वाले बच्चों के लिए भी काफ़ी महत्व रखेगा। हमारा अगला टॉपिक जो यहाँ पर आया है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है, औद्योगीकरण की विशेषताएं। देखिए, औद्योगीकरण की विशेषताओं का हमने यहाँ पर एनालाइज करना है। औद्योगीकरण उपयुक्त परिभाषाओं को जानने के बाद औद्योगीकरण की निम्नलिखित विशेषता स्पष्ट हो जाती है, क्योंकि हमने परिभाषा में देखा, जाना कि औद्योगीकरण सिर्फ किसी क्षेत्र में विकास करता है तो दूसरे क्षेत्र को नष्ट भी करता है। अगर औद्योगीकरण है तो शहरीकरण भी है। सभी बातों को हमने एनालाइज किया। नेहरू जी तो देवताओं के रूप में इसको कंपेयर किया कि आज जितने भी देश हैं सबके लिए औद्योगीकरण जो एक देवता के रूप में है और उनको मानना और उनके लिए पूजा करना सभी देशों का प्राथमिकता बन गई है। तो ये बात सही है, आज हर देश जो है अपना औद्योगिक क्षेत्र का विकास करना चाहता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर हम विशेषताओं की तरफ ध्यान दें तो पहली विशेषता तो यही हमारे समक्ष आता है कि औद्योगीकरण का आर्थिक और औद्योगिक क्रियाओं से सीधा संबंध है। औद्योगीकरण का आर्थिक और औद्योगिक क्रियाओं से सीधा ही संपर्क माना जाता है। देखा जाए तो औद्योगीकरण एक प्रक्रिया है और इसका तात्पर्य यही है कि औद्योगीकरण के कारण उद्योगों में निरंतर परिवर्तन और परिवर्धन होते रहते हैं। यानी औद्योगीकरण एक प्रक्रिया है और इसका तात्पर्य यह है कि औद्योगीकरण के कारण उद्योगों में निरंतर परिवर्तन और परिवर्धन होते ही रहते हैं। औद्योगीकरण एक क्रियाशील शब्द है, यानी देखा जाए तो औद्योगीकरण का मतलब ही होता है एक्शन, यानी इसमें हमेशा एक्शन ही देखने को हमें मिलता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण विशेषता है।
आगे बात करें औद्योगिक की स्थापना का मूल्य उद्देश्य जो है जीवन उपयोगी वस्तु का उत्पादन करना। देखिए, औद्योगिकरण लगाने का हमारा सबसे बड़ा महत्व यही रहता है कि हम जीवन उपयोगी वस्तुओं का उत्पादन करें, जिससे जन जन का जो है आसान जीवन बन जाए। इसलिए ऐसा कहा जा सकता है कि औद्योगिकरण का संबंध उत्पादन से अधिक है, यानी औद्योगिकरण का जीवन जो है, औद्योगिकरण का संबंध जो है उत्पादन से यहाँ पर देखा जा सकता है। देखा जाए तो अगली पॉइंट यही विशेषता को उजागर करता है कि यंत्रों और मशीनों के अभाव में औद्योगिकरण की स्थापना नहीं की जा सकती है। इसलिए कहा जा सकता है कि औद्योगिकरण यह यांत्रिकरण अंतर संबंधित है, यानी यंत्रों और मशीनों के अभाव में औद्योगिकरण की स्थापना नहीं की जा सकती है। इसलिए कहा जा सकता है कि औद्योगिकरण एक यांत्रिक अंतर संबंधित होते हैं। औद्योगिकरण की प्रक्रिया दो आवश्यक तत्व होते हैं, एक होते हैं नवीन उद्योग की स्थापना करना और दूसरा होता है प्राचीन तथा छोटे उद्योग के बड़े पैमाने के उद्योग में परिवर्तन करना। यानी दो बातें यहाँ महत्वपूर्ण रखता है, नवीन उद्योग की स्थापना करना और प्राचीन तथा छोटे उद्योग के बड़े पैमानों पर उद्योग में परिवर्तन करना। औद्योगिकरण के द्वारा प्रा-, प्राकृतिक शक्तियों का शोषण किया जाता है। ये बात काफ़ी महत्वपूर्ण भी बात है कि औद्योगिकरण के कारण प्राकृतिक शक्तियों का हम शोषण करते हैं, यानी औद्योगिक तो विकास होती ही होती है, हमारी प्राकृतिक संपदाएँ का भी विनाश होता ही है। औद्योगिकरण में पूंजी का विकास और विस्तार भी किया जाता है। तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि औद्योगिकरण में पूंजी का विकास और विस्तार भी इसमें संभव होती है। यदि हम आखिरी विशेषता की तरफ ध्यान दें तो यही बात बताता है कि औद्योगिकरण का उद्देश्य आर्थिक विकास करना है और राष्ट्रीय प्रगति करना होता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि औद्योगिकरण का उद्देश्य आर्थिक विकास करना और राष्ट्रीय प्रगति करना पर मुख्य यहाँ पर माना जाता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर हम इसके उद्देश्य को, विशेषताओं को एनालाइज करें तो ये बात हमें सामने आती है कि उपयुक्त परिभाषा और विशेषताओं के विवेचन से स्पष्ट हो जाता है कि किसी भी समाज के आर्थिक विकास के लिए औद्योगिकरण की महत्ता को नकारा नहीं जा सकता। और ये बात सत्य भी है कि अगर किसी भी समाज का विकास अगर आप देखते हो तो कहीं ना कहीं औद्योगिकरण की, औद्योगिकरण के कारण ही हुआ है। और औद्योगिकरण की महत्ता को हम नकार नहीं सकते क्योंकि कोई भी समाज जो है औद्योगिकरण के कारण ही विकास हुआ। आज अमेरिका कहते हैं नंबर वन है तो कहीं ना कहीं श्रेय हम औद्योगिकरण को ही दे सकते हैं। औद्योगिकरण के कारण उत्पादन में वृद्धि होती है, जिसके कारण राष्ट्रीय और प्रति व्यक्ति आय में भी वृद्धि होती है। भारत देखा जाए तो हमेशा औद्योगिकरण के कारण पिछड़ा हुआ रहा है, जिनके कारण राष्ट्रीय आय में भी हमें गिरावट देखने को मिलती है और प्रति व्यक्ति आय में भी हमें गिरावट देखने को मिलता है। रीजन है औद्योगिकरण भारत में अधिक नहीं होना। और देखा जाए तो भारत कृषि प्रधान देश कहलाता है और भारत के लिए कच्चे पदार्थ ही काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है, इसलिए भारत औद्योगिकरण की तरफ इतना ध्यान नहीं दिया जा रहा है। लेकिन कुछ सालों में भारत सरकार ने औद्योगिकरण के प्रति अपनी जो है प्रेम को दिखाया है और कई क्षेत्रों में जो है औद्योगिकरण करने की कोशिश भी किया है। औद्योगिकरण के कारण जहां एक और आयात निर्यात से संतुलन बनता है, वहीं पर दूसरी ओर इसके कारण कुछ लोगों के अतिरिक्त रोजगार सुलभ भी हो पाता है और सामाजिक जनजीवन का स्तर ऊंचा उठता जाता है। भारतवर्ष में पिछले 30 से 40 वर्षों में जो रहन सहन स्तर में उल्लेखनीय परिवर्तन हुआ है, उसका अधिकांश श्रेय यहाँ हो रहे औद्योगिकरण को ही दिया जा सकता है और इसमें कोई दो राय नहीं है। भारत में भी पिछले 30 से 40 वर्षों में काफ़ी हमें परिवर्तन देखने को मिला है। हम जो कि मोबाइल और कहते हैं इंटरनेट से हम दूर थे, आज हमारे लिए 30 सालों के अंतर्गत इन सभी का जो है उत्पादन बढ़ा है और हम औद्योगिकरण की उस चरम सीमा पर पहुंचते जा रहे हैं। भारत में भी औद्योगिकरण की जो है एक लहर सी देखने को हमें मिल जाती है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। अब चलिए देखते हैं इसके प्रभाव को और प्रभाव एनालाइज करते हैं कि इसका प्रभाव क्या हो सकता है। अब हमारे समक्ष जो आया है औद्योगिकरण के प्रभाव, कहते हैं औद्योगिक आधुनिक युग विज्ञान का युग माना गया है। जो आधुनिक युग है, जिसमें युग में हम रह रहे हैं, ये युग जो है विज्ञानों का युग है। हर बातों को जो है वैज्ञानिक कसौटी पे ही खड़ा करके देखा जाता है और वैज्ञानिक मापदंडों पर ही उसका एनालाइज किया जाता है। औद्योगिकरण की प्रक्रिया उसी की देन है। कहते हैं आज अगर आप किसी भी क्षेत्र में चले जाओ तो आपको वैज्ञानिक प्रमाण देने पड़ते हैं और ये देखा जाए तो औद्योगिकरण उसी का ही एक देन है। और भारत में औद्योगिकरण ने सामाजिक और आर्थिक दोनों ही पक्षों को काफ़ी प्रभावित किया है। औद्योगिकरण के प्रभाव को निम्नलिखित प्रकार से समझा जा सकता है। तो ये जो हम अभी एनालाइज करने जा रहे हैं औद्योगिकरण के प्रभाव, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। सर्वप्रथम अगर हम देखें तो औद्योगिकरण के सामाजिक प्रभाव के अंतर्गत हम चर्चा करेंगे। सर्वप्रथम कहते हैं आधुनिक यानी औद्योगिक समाज का हमारे सामाजिक जीवन पर गंभीर प्रभाव पड़ा है। वेलर ने सब स्पष्ट शब्दों में कहा है कि व्यक्ति जैसा कार्य करता है वैसा ही अनुभव और विचार करता है। बात सही है, जो व्यक्ति जैसा कार्य करता है वैसा ही अपने आप में अनुभव करता है और वैसा ही उसका विचारधारा रहता है। तो ये औद्योगिकरण के सामाजिक प्रभाव के अंतर्गत यहाँ पर जो है बेबल्स ने बेलबल ने कहा था। औद्योगिक के पारिवारिक जीवन और सामाजिक जीवन पर प्रभाव यहाँ पर निम्नलिखित देखे जा सकते हैं। चलिए देखते हैं कि औद्योगिकरण के पारिवारिक और जी, जीवन और सामाजिक जीवन पर क्या प्रभाव हमें देखने को मिल सकता है।
सर्वप्रथम बात करें तो अपराध में वृद्धि। देखा जाए तो औद्योगिकरण के कारण जो है अपराध में काफ़ी वृद्धि हुई है, इसे हम नकार नहीं सकते। औद्योगिकरण के प्रभाव स्वरूप जो है अपराधों में वृद्धि होती है, क्योंकि ग्रामीण समाज के लोग रोजगार के लिए औद्योगिक क्षेत्र में आने लग जाते हैं, जहाँ पर उन्हें तो वातावरण मिलता है उससे वह अनभिज्ञ हो जाते हैं, यानी उस वातावरण के बारे में उनको कोई जानकारी नहीं रहती है, जिसकी वजह से वह तनाव और चिंता से घिर जाते हैं और यहाँ पर उन्हें अनौपचारिक संबंध का अभाव मिलता है, इसलिए वह वासनाओं, शराब जैसी आदि लतों से घिर जाते हैं। और ये आम देखने को मिला है कि जो लोग गाँव के क्षेत्र से शहरी क्षेत्र में आते हैं, उनको यहाँ के माहौल बिल्कुल ही अलग दिखता है और अपने जीवन यापन वो सही तरह से कर नहीं सकते हैं, जिनके कारण वो गलत रास्तों पर चलने लग जाते हैं और अपराध वृत्तियों में सम्मिलित हो जाते हैं। क्योंकि देखा जाए तो औद्योगिकरण के जो चकाचौंध नगरीकरण में जब जाते हैं तो वहाँ की बातें उनको जल्दी समझ में नहीं आता है, जिनके कारण ये अपराधी वृत्ति के हो जाते हैं। उसके पश्चात है आधुनिकीकरण में वृद्धि, यानी आधुनिकीकरण में वृद्धि। तो इसका साफ अर्थ यही मिलता है कि आधुनिकीकरण से आधुनिकीकरण में वृद्धि होती है, यानी औद्योगिकरण से आधुनिकीकरण में वृद्धि होती है, क्योंकि औद्योगिकरण में उत्पादन में नई तकनीक का उपयोग, नया बाजार, यातायात के साधन आदि जो है आधुनिकीकरण की पृष्ठभूमि तैयार करते हैं। तो जनरल सी बात है, औद्योगिकरण के लिए जो है पृष्ठभूमि तैयार यहाँ पर करता है तो वह तकनीक का प्रयोग, नए बाजार, यातायात के साधन आदि जो होते हैं काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। उसके पश्चात देखिए स्त्रियों की स्थिति में परिवर्तन। कहते हैं नगरीकरण की तरह यह औद्योगिकरण से भी स्त्रियों की जो है स्थिति में काफ़ी परिवर्तन देखने को मिलता है। औद्योगिकरण में स्त्रियों को शिक्षा, रोजगार के समान अवसर प्रदान किए गए हैं, जिसमें स्त्रियों सामाजिक और आर्थिक क्षेत्रों में आत्मनिर्भर हो रही है। यानी देखा जाए तो स्त्रियों के जीवन में भी काफ़ी बदलाव हमें औद्योगिकरण के कारण ही देखने को मिला है। आज बहुत से औरतें जो है कामकाजी हो गए हैं और बहुत से औद्योगिकरण के कारण उनको जॉब भी मिली है। तो ये कहीं ना कहीं जो है स्त्रियों की स्थिति में परिवर्तन का काफ़ी महत्वपूर्ण एक सूत्र के रूप में देखा जा सकता है। उसके पश्चात देखें जाति व्यवस्था में स्थिरता, यानी औद्योगिकरण के कारण विभिन्न व्यवसायों में एक साथ काम करने के कारण जातिगत दूरियाँ कम हुई है। जो पहले छुआछूत के भेदभाव थी, आज औद्योगिकरण के कारण जो है छुआछूत की भेदभाव आज दूर हुआ है। उद्योगों में सभी जातियों के व्यक्ति एक साथ मिलकर का कार्य करते हैं और यहाँ पर उनमें जातिगत भावनाओं का भी अभाव पाया जाता है। विविध व्यवसायों के विकास के साथ होटल, यातायात के साधनों का विकास, शिक्षा के दर में वृद्धि आदि ऐसे कारण से जिनमें जाति प्रथा में शिथिलता आ जाती है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर दर्शाया गया है कि जाति व्यवस्था में भी शिथिलता आ जाती है, क्योंकि इसमें आपको पता ही होगा कि लोग जो हैं औद्योगिकरण के कारण एक जगह पर कार्य करते हैं, एक जगह पर बैठते हैं, एक जगह पर रहते हैं, खाते पीते हैं और देखा जाए तो विविध व्यवसायों के विकास के साथ होटल का भी, यातायात के साधनों का विकास भी, शिक्षा के दर में वृद्धि आदि कारण ऐसे कारण हैं जिसमें जाति प्रथा में भी काफ़ी बदलाव देखने को मिला है। तो ये सब कहीं ना कहीं देखा जाए तो औद्योगिकरण के कारण ही संभव हुआ है। उसके पश्चात देखें संयुक्त परिवार का विघटन। ये बात काफ़ी दुखदायक है कि संयुक्त परिवार का विघटन भी औद्योगिकरण के कारण ही हुआ। औद्योगिकरण के, के प्रभाव से संयुक्त परिवार का विघटन हो रहा है। लोग रोजगार की तलाश में औद्योगिक क्षेत्र में जा रहे हैं, जिससे नगरों का विकास हो रहा है। तो देखा जाए हमारे समक्ष जो अगला पॉइंट आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है, संयुक्त परिवार का विघटन। तो ये कहीं ना कहीं काफ़ी महत्वपूर्ण बात आ जाता है संयुक्त परिवार का विघटन। देखा जाए तो औद्योगिकरण के प्रभाव से संयुक्त परिवार का विघटन हो रहा है। लोग रोजगार की तलाश में औद्योगिक क्षेत्र में आ रहे हैं, जिससे नगरों का विकास हो रहा है। फलस्वरूप संयुक्त परिवार का एकल परिवार में परिवर्तन हो रहा है। तो इसमें कोई दो राय नहीं है। जैसे जाति व्यवस्था में शिथिलता आई है, देखा जाए तो जाति व्यवस्था में काफ़ी शिथिलता इसलिए आई है क्योंकि आज औद्योगिकरण के कारण सभी जाति के लोग, सभी धर्मों के लोग एक साथ मिल के कार्य करते हैं, जिसके कारण उनमें रहन सहन, खान पान हर तरह की जो है संबंध बनते हैं, जिनके कारण जाति व्यवस्था में काफ़ी शिथिलता आती है। और देखा जाए तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि विविध व्यवसाय का विकास के कारण होटल, यातायात के साधनों में विकास, शिक्षा दर में वृद्धि आदि देखा जाए तो जाति प्रथा शिथिलता के कारण ही हुआ है। और इवन संयुक्त परिवार का विघटन का कारण भी आज औद्योगिकरण को ही माना जाता है, क्योंकि पहले के समय में देखा जाए तो लोग एक साथ एक छत पे रहते थे, लेकिन जैसे औद्योगिकरण हुआ सभी लोग जो है शहरों की तरफ पलायन कर गए और अपने माता पिता बहुत से लोगों को अपने पीछे छोड़ गए। और देखा जाए तो शहरों में संयुक्त परिवार की जो है विघटन होना काफ़ी महत्वपूर्ण कारण बना है। आज शहरों में एकल परिवार ने स्थान ले लिया है। आज शहरों में सिर्फ लोग जो हैं अपने बाल बच्चों और पत्नी के साथ ही रहना पसंद करते हैं, उसमें माता पिता को सम्मिलित नहीं करते हैं, क्योंकि इतनी महंगाई, रहने की जगह न होना, ये सब कारण बन जाता है। तो संयुक्त परिवार का विघटन भी औद्योगिकरण के कारण यहाँ पर देखने को मिल रहा है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है विवाह विच्छेद में काफ़ी वृद्धि होना। तो जनरल सी बात है, औद्योगिकरण के कारण हमारे समाज पे बहुत ही प्रभाव पड़ा है और सबसे अधिक तो विवाह विच्छेदन में भी पड़ा है। कहते हैं व्यक्तिवाद दृष्टिकोण वाले व्यक्ति प्रेम विवाह करते कर रहे हैं हमारे औद्योगिकरण के कारण, और वो केवल प्रेम विवाह की भावुकता को ही सब कुछ समझ बैठे हैं, इसलिए विवाह के बाद उनका जीवन कटु हो जाता है। यानी देखा जाए तो प्रेम विवाह आज के समय में उनके जीवन के लिए कटु बन गया है। औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप अब पति पत्नी दोनों ही काम पर जाते हैं और यही नहीं, पति पत्नी अपने अपने कार्य पर अलग अलग समय पर जाते हैं, जिसके चलते वो एक दूसरे से पर्याप्त समय बिल्कुल ही नहीं दे पाते हैं और फलस्वरूप उनके बीच तनाव बढ़ता ही चला जाता है। और तनाव बढ़ने के अनेक कारण भी हो सकते हैं। हो सकता है कि पति और पत्नी दोनों, पत्नी का नौकरी का करना बुरा लगता हो या उसका घर से बाहर जाना उसे अखरता हो या स्वतंत्र विचारों के कारण भी पत्नी बुरी लगती हो अथवा ऐसी पत्नी जो बहस करने में दक्ष आदि हो। ऐसे सभी कारण हैं जो विवाह विच्छेदन में स्थिति को उत्पन्न कर दी रही है। तो इसमें कोई बुराई नहीं, बात सच्चाई है कि औद्योगिकरण के कारण जो है पति पत्नी के जो है विवाह संबंध में भी काफ़ी कठोरता आई है। कहते हैं पति पत्नी एक दूसरे को आप समझ नहीं पा रहे हैं क्योंकि दोनों के दोनों आज काम में लगे रहते हैं और दोनों के समय पर्याप्त नहीं रहता है बिताने का। तो कहते हैं दोनों में जो है विच्छेदन की में वृद्धि हुई। आजकल तलाक देखा जाए तो आए दिन हो ही रहा है। कारण क्या है कि पति पत्नी एक दूसरे से तालमेल नहीं बिठा पाते हैं। और ये भी देखा गया है कि औद्योगिकरण के कारण जो है किसी की ड्यूटी जो होती है नाइट में होती है, किसी को जो होता है मॉर्निंग में होता है, जिनके कारण वो दोनों जो है एक दूसरे से को समझ नहीं पाते हैं, जिनके कारण विवाह विच्छेदन में वृद्धि होना एक स्वाभाविक बात हो गया। और ये कहीं ना कहीं औद्योगिकरण औद्योगिकरण के कारण ही हो पाया है, जो कि सही नहीं है। उसके पश्चात आता है गंदी बस्तियाँ। देखा जाए तो औद्योगिकरण के कारण गंदी बस्ती का जो है निर्माण हो रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। आज बड़े बड़े नगरों में देखिए, वहाँ पर गंदी बस्तियाँ न हो, ऐसा संभव ही नहीं है। कहते हैं दिल्ली, महाराष्ट्र, मुंबई ऐसे स्थान हैं जहाँ पर गंदी बस्तियों का तो एक सैलाब है। औद्योगिकरण के कारण और परिणाम स्वरूप नगरों में मजदूरों की संख्या दिन पर दिन बढ़ती ही चली जा रही है और उनके अनुपात में मकान कम है। दूसरी तरफ श्रमिकों की इतनी आमदनी नहीं है जिससे वह एक अच्छा मकान ले सके या बना ले। नतीजा यह होता है कि एक छोटे से संकरे कमरे में अधिक से अधिक व्यक्ति रहते हैं, जैसे जुआ, शराब, उचित व अनुचित सभी प्रकार के कार्य करते हैं। इसका प्रभाव उनके बच्चे तथा उन्हें व्यक्तियों पर पड़ने पड़े बिना रह नहीं सकता। तो इसमें कोई दो राय नहीं है। आज देखिए मुंबई में ऐसे बहुत से बस्तियाँ आपको नज़र आ जाएगी, जबकि मुंबई महानगर के रूप में जाना जाता है। और औद्योगिकरण के कारण जितने भी लोग हैं मुंबई में रहते हैं, लेकिन महँगाई होने के कारण वो अच्छे मकान का जो है नहीं ले सकते या अपना मकान नहीं खरीद सकते, जिनके कारण इनमें जो है बहुत तरह की जो है बुराइयाँ नज़र आती है। रिजल्ट ये होता है कि सारे व्यक्ति साथ में रहते हैं, उनमें जुआ, शराब, हर तरह के जो है गलत कार्य वो आपस में मिल के करते हैं। इवन देखा जाए तो अपराध भी ये लोग मिल के करने लग जाते हैं। तो ये सब कारण बन जाता है औद्योगिकरण के कारण। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रभाव यहाँ देखने को मिल सकता है।
आगे देखें तो जनसंख्या में स्त्री व पुरुष का अनुपात, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर सवाल उठता है कि जनसंख्या में स्त्री व पुरुष का अनुपात। देखिए, कहते हैं जितने भी पुरुष होते हैं शहरों में काम के लिए चले जाते हैं और स्त्रियाँ जो है गाँव में रह जाती हैं। और ये पुरुष जो होते हैं शहरों में जाके अपना आधार कार्ड, पहचान पत्र बना लेते हैं, जिनके कारण शहरों की जनसंख्या में जो है स्त्री लिंग अनुपात गिर जाती है और पुरुष अनुपात जो है बढ़ जाता है। तो जनसंख्या में स्त्री पुरुष का अनुपात में भी काफ़ी फर्क पड़ता है और ये सब औद्योगिकरण के कारण हुआ है। देखा जाए तो औद्योगिक नगर, नगरों में पुरुष कार्य करने जाते हैं और उनका परिवार गाँव में रह जाता है। इस प्रकार नगरों में पुरुष श्रमिकों की संख्या बढ़ती चली जा रही है और अपने परिवार को नगर में न ले जाने के एक नहीं अनेक कारण होते हैं, जैसे उनका वेतन कम होना तथा तो साथ में नौकरी की अनिश्चितता भी होती है कि नौकरी की जो है काम और टाइम भी उनको सही से रास नहीं आती है। श्रमिकों को एकाएक जीवन को नियंत्रण में रखने के लिए उनके परिवार का नगर में कोई नहीं होता, फलस्वरूप वह बुरी आदतों में फंस जाता है, जैसे जुआ, शराब, वेश्यावृत्ति आदि। तो देखा जाए तो ये भी बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण बात आता है कि पुरुष जो है शहरों में जाके काम करते हैं, स्त्री जो होते हैं गाँव में होते हैं, जिनके कारण लिंग अनुपात में जो है काफ़ी हमें गिरावट देखने को मिलता है। जनसंख्या में स्त्री और पुरुष के अनुपात में भी हमें काफ़ी अंतर देखने को मिला है। देखा जाए तो दिल्ली में अगर आप देखिएगा तो वहाँ पर जो है पुरुषों की संख्या अधिक है, स्त्री संख्या कम है। और इवन कि चंडीगढ़ भी इसी क्षेत्र में आता है, मुंबई भी इसी कैटेगरी में आता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। और जैसे देखा जाए लोग शहरों में चले जाते हैं तो उनमें बुरी आदत भी आ जाती है, जो जुआ खेलना, शराब, वेश्यावृत्ति, ये कार्य भी, भी संलग्न हो जाते हैं। तो ये सब कारण बनता है हमारे देश को जो है कुरीतियों से बाहर निकालने का। लेकिन देखा जाए तो औद्योगिकरण कई हद तक लोगों के लिए महत्वपूर्ण भी है, तो इसकी कई जो है बुराइयाँ भी यहाँ पर सम्मिलित हैं। उसके पश्चात आता है प्राकृतिक से दूरी। देखा जाए तो औद्योगिक नगर गाँवों से सैकड़ों मील दूर बस रहे हैं और यहाँ प्राकृतिक कारखानों में धुआँ, महलों, अट्टालिकाओं से घिर जो है घिर कर कैद हो गई है। यानी देखा जाए तो शहरों में कारखानों के कारण जो है हर क्षेत्र में धुआँ ही धुआँ है, चारों तरफ जो है दम घुटने वाली परिस्थिति बन गई है। और सबसे अच्छा एग्जाम्पल आपके समक्ष तो दिल्ली का है, जहाँ पर देखा जाए तो वहाँ पर सांस लेने में भी लोगों को दिक्कत आ गई है, क्योंकि इतनी पोल्यूशन हो गई है कि आज वहाँ पर लगाए गए मीटर भी सारे फेल हैं। यहाँ व्यक्ति श्वास वायु के स्थान पर धुआँ पाता है और इस धुएँ में ही वह जन्म लेकर धुएँ के सिरहाने ही सो जाता है। यानी देखा जाए तो शहरों में धुआँ ही धुआँ चारों तरफ नजर आता है, चारों तरफ प्राकृतिक का दोहन हो रहा है। यहाँ रात में लोक गीतों की मधुर ध्वनि सुनने को नहीं मिलता है, बल्कि कारखानों की गड़गड़ाहट सुनने को चारों तरफ मिलता है। यहाँ सूरज चाँद कब निकल कर डूब जाते हैं किसी को पता भी नहीं चलता है। असंख्य परिवार को यह भी नहीं मालूम पड़ पाता है कि नगर जो व्यक्तियों के बनाए हुए हैं, इसलिए यहाँ कृत्रिम ही है। यह कृत्रिम व्यक्तियों के व्यवहारों में भी अपना स्थान बनाती जा रही है। यानी कृत्रिम का मतलब होता है जो प्राकृतिक नहीं है, जो मानव निर्मित है। आज हम प्राकृतिक चीज़ों के जगह पर जो है मानव निर्मित चीज़ों का बहुत अधिक प्रयोग कर रहे हैं। हमें तो पता भी नहीं होगा कि प्राकृतिक में भी ये सारे चीज़ें विद्यमान हैं जो हम अपने दिनचर्या के जीवन में जो है कृत्रिम चीज़ों का इस्तेमाल करके कर रहे हैं। तो देखा जाए तो लोगों को प्राकृतिक से भी दूरियाँ इस औद्योगीकरण के कारण ही हुआ है। आज लोग दो मिनट प्राकृतिक में बैठना नहीं चाहते हैं क्योंकि उनका समय और पैसा बर्बाद हो जाता है। चलिए पैसा की बात आया तो चलिए देखते हैं आर्थिक जो है प्रभाव पे भी हम चर्चा कर लेते हैं। चलिए देखते हैं आर्थिक प्रभाव क्या है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है औद्योगीकरण का आर्थिक जीवन पर प्रभाव। ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा कि औद्योगीकरण का आर्थिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा। औद्योगीकरण का प्रभाव हमारे आर्थिक जीवन पर भी काफ़ी पड़ा है और औद्योगीकरण के परिणाम स्वरूप आर्थिक जीवन पर पड़ने वाली प्रभाव यहाँ पर निम्नलिखित देखे जा सकते हैं। देखा जाए तो सबसे प्रथम यही बात आता है पूंजीवाद में वृद्धि। औद्योगीकरण के परिणाम स्वरूप दुनिया में पूंजीवाद में वृद्धि हुई है। भारत में भी अन्य देश की भांति औद्योगीकरण के फलस्वरूप पूंजीपतियों की संख्या में निरंतर वृद्धि हुई है। बड़े बड़े कल कारखानों केवल उच्च वर्ग के लोग ही चला सकते थे। अंत उत्पादन के इन बड़े साधनों पर उच्च वर्ग की अधिकतम स्थापित हो गई। देखा जाए तो पूंजीपतियों में वृद्धि, आज गरीब गरीब होता जा रहा है, पूंजीपति पूंजीपति होते जा रहे हैं। इसका कारण कहीं ना कहीं औद्योगिकरण के कारण ही के प्रभाव के कारण हुआ है। अंततः यह भी कहा जा सकता है कि औद्योगिकरण ने पूंजीवाद के विकास को प्रोत्साहित किया है। आज देखा जाए तो पूंजीवाद का काफ़ी विकास हुआ है, दुनिया में पूंजीपतियों का जो है बोलबाला है और पूरी दुनिया जो है कुछ पूंजी पूंजीपतियों के हाथों में सिमट कर रह गया है। और ये भी कोई दो राय नहीं है, भारत में भी कुछ ऐसे ही देखने को हमें माहौल मिलता है। उसके पश्चात आता है हमारे समक्ष श्रम विभाजन और विशेषीकरण। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण आर्थिक प्रभाव है। ग्रामीण उद्योग में एक ही व्यक्ति सभी कार्य को करता था, परंतु अब औद्योगिकरण के कारण श्रम विभाजन जो अवश्यभावी हो गया है, यानी आज जो है श्रम विभाजन हर एक व्यक्तियों में विभाजित हो गया है, क्योंकि श्रम विभाजन के बिना विशाल पैमानों पर उत्पादन संभव नहीं है। एक ही कार्य लंबे समय तक करने से तथा विशेष कार्य को रोकने के लिए विशेष योग्यता की आवश्यकता होती है। अंततः विशेषीकरण का भी जन्म हुआ है। तो इसमें कोई दो राय नहीं है, एक ही कार्य लंबे समय समय तक करने से तथा विशेष कार्य को करने के लिए विशेष योग्यता की आवश्यकता होती है। अंततः विशेषीकरण का भी जन्म यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। उसके पश्चात अगली पॉइंट की तरफ हम अगर रुख करें तो बेरोजगारी में वृद्धि। देखा जाए तो बेरोजगारी की बढ़ती हुई समस्या भी औद्योगिकरण की देन है। बेरोजगारी की समस्या भी औद्योगिकरण की देन है। मैं पहले ही बता चुका हूँ कि औद्योगिकरण के कारण न जाने कितने लोगों की हाथ कट गई है, यानी जो कुछ व्यक्ति मिलकर कार्य कर सकते थे, दस व्यक्ति मिलकर काम कर सकते थे। औद्योगिकरण के कारण क्या हुआ है कि आज एक मशीन ही पचास मजदूरों के काम अकेला ही कुछ सेकंडों में ही कर देता है, तो जिसके कारण बेरोजगारी में वृद्धि होना एक स्वाभाविक बात बनती है। एक ही मशीन कई व्यक्तियों का कार्य करके अनेक व्यक्तियों को बेकार बना देता है। नगर के सभी कारखाने, मिल आदि वर्ष भर नहीं चलते हैं, वरना वह कुछ महीने ही काम करते हैं और बाकी महीने मिलें बंद रहती है, जिससे बहुत से व्यक्ति बेकारी वाला जीवन जी रहे हैं। यानी देखा जाए तो औद्योगिकरण के कारण बेरोजगारी में वृद्धि होना देश के विकास में जो है खलल डाल सकता है। उसके पश्चात आता है वर्गों की उत्पत्ति। औद्योगिक समाज में एक वर्ग वह है जो व्यापार में पूंजी लगाता है, अर्थात मिल फैक्ट्री का मालिक, और दूसरा वर्ग वह है जो अपना श्रम बेचकर अपनी जीविका अर्जित करता है, अर्थात श्रमिक वर्ग। यानी देखा जाए तो यहाँ पर वर्गों की उत्पत्ति भी हुई है। एक वर्ग जो है यहाँ पर अर्जित करता है, दूसरा वर्ग जो है श्रमिक वर्ग है। यानी देखा जाए तो यहाँ पर व्यापारी जो है पूंजीपति बनते जा रहे हैं। यानी दो मुख्य वर्ग पूंजीपति व्यवस्था की देन है। यानी देखा जाए तो श्रमिक वर्ग और एक जो है श्रम जो है बेच के अपना जीवन यापन करते हैं, और दूसरा जो है पूंजीपति। कहते हैं पूंजीपति और श्रमिक वर्ग ये सब जो है औद्योगिकरण के देन है। उसके पश्चात आता है यातायात और संचार के साधनों में प्रगति। किसी भी देश के उद्योग की प्रगति के लिए यह आवश्यक है कि यातायात और संचार के साधन अच्छे हों। जैसे जैसे उद्योग का प्रचार होता जा रहा है, इस क्षेत्र में काफ़ी प्रगति होती जा रही है। आज रेल, जहाज, हेलीकॉप्टर, स्मार्टफोन आदि इसकी प्रगति के प्रतीक है। यानी देखा जाए तो यातायात और संचार के साधनों में दिन प्रतिदिन जो है वृद्धि होती चली जा रही है। नए टेक्नोलॉजी जो है अपना घर करते चले जा रहे हैं और आम लोगों के जीवन को जो है तहस नहस करने में भी इनका काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान रहता है और ये सब कहीं ना कहीं औद्योगिकरण के कारण ही ऐसा हुआ है। उसके पश्चात है कुटीर उद्योग का पतन। देखा जाए तो औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप बड़े बड़े कारखानों की स्थापना हुई है, जिससे कुटीर उद्योग का पतन हुआ है। बड़े कारखानों द्वारा निर्मित वस्तु अधिक सुंदर व टिकाऊ होती थी तथा साथ ही सस्ती भी थी। अंततः लोगों ने कुटीर उद्योग का निर्मित वस्तुओं के स्थान पर बड़े कारखानों द्वारा निर्मित वस्तुएँ खरीदना आरंभ कर दिया, जिससे कुटीर उद्योग का पतन हो गया। तो देखा जाए कुटीर उद्योग का पतन करने में कहीं ना कहीं औद्योगिकरण के कारण ही हुआ है। कहते हैं कुटीर उद्योग के सामान जो थे मजबूत थे, सस्ते भी थे और टिकाऊ भी थे, लेकिन आज लोग जो है कुटीर उद्योग के सामान खरीदना न पसंद करके कारखानों में बने सामानों को ही अधिक पसंद करते हैं और ये कहीं ना कहीं औद्योगिकरण के कारण ही हुआ है। औद्योगिकरण के कारण जो है कुटीर उद्योग बिल्कुल ही तहस नहस हो गया है। इवन देखिए उच्च जीवन स्तर, तो कहते हैं बड़े पैमानों पर उत्पादन, विभिन्न उद्योग धंधे, व्यापार, वाणिज्य आदि के विस्तार के साथ ही लोगों की आर्थिक स्थिति में परिवर्तन आया है।
इससे लोगों के जीवन स्तर में भी ऊँचा हुआ इसमें कोई दो राय नहीं है। औद्योगिकरण के कारण जो है लोगों के जीवन स्तर में भी काफ़ी वृद्धि हुई है। उनके रहन सहन खान पान में भी काफ़ी बदलाव हमें देखने को मिला है। उसके पश्चात है श्रमिकों का झगड़े, संघर्ष और घिराव। पूंजीवादी व्यवस्था में अधिक से अधिक श्रमिकों की शोषण होता है, किंतु श्रमिक वर्ग में नई चेतना का संचार भी हो गया है। वह अपने अधिकारों एवं मांगों की पूर्ति के लिए आए दिन पूंजीपतियों से संघर्ष करते ही रहते हैं और यह संघर्ष पूंजीपतियों एवं श्रमिकों के बीच निरंतर चलता रहता है। तो देखा जाए तो औद्योगिकरण के कारण ही श्रमिकों के झगड़े, संघर्ष और घिराव आए दिन हमें देखने को मिलता है। तो ये सब कहीं आर्थिक प्रभाव के अंतर्गत है। इवन देखें विभिन्न रोग एवं सभी दुर्घटनाएँ भी औद्योगिकरण के ही then है। बड़े बड़े कारखानों में श्रमिकों के कार्य करने की दक्षता अभी भी असंतोषजनक है। रोशनी के समुचित प्रभाव का अभाव, विषैली गैसों के मध्य कार्य करना आदि ऐसी स्थिति है जिसे श्रमिक वर्ग विभिन्न प्रकार की बीमारियों के शिकार हो रहे हैं और ऐसे ऐसे बीमारी आ रहे हैं जो देश के लिए क्या विश्व के लिए भी एक बहुत बड़ा चुनौती सामने खड़ा कर रहा है। तो देखा जाए कहीं ना कहीं सब औद्योगिकरण के कारण ही ये सब हुआ है, जो देश के साथ साथ हर एक जनमानस के लिए खतरे का सबब हो सकता है। और जनमानस के साथ साथ जो है जीव जंतु के लिए भी और पेड़ पौधों के लिए भी ये बहुत बड़ा विनाश का कारण बन सकता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है औद्योगिकरण के उद्देश्य। देखिए, औद्योगिकरण के उद्देश्य भी साफ हो जाता है कि औद्योगिकरण का मुख्य उद्देश्य समाज के आर्थिक पहलुओं में विकास करना है, जिस कारण अन्य सामाजिक पहलू स्वयं ही प्रभावित होते रहते हैं। देखिए, कोई चीज़ अगर हम विकास करने की विचार रखते हैं तो कोई चीज़ जो है प्रभावित होगा ही होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। कहते हैं किसी चीज़ की अगर अच्छाई है तो उसकी बुराई भी है, तो यहाँ औद्योगिकरण की अच्छाई है तो कुछ बुराइयाँ भी है। उत्पादन के उच्च स्तर की प्राप्ति औद्योगिकरण के द्वारा ही संभव हो सकती है, क्योंकि जिस प्रकार भारत की जनसंख्या बढ़ती चली जा रही है, अगर इतनी बड़ी जनसंख्या को अगर हम हर चीज़ को उपलब्ध कराना है तो हमें औद्योगिकरण को भी साथ में लेकर चलना पड़ेगा। उच्च स्तर उत्पादन स्तर और प्रत्यक्ष रूप से व्यक्तियों के रहन सहन से संबंधित भी है। अति संक्षेप में औद्योगिकरण का उद्देश्य निम्नलिखित रूप में यहाँ व्यक्त किया गया है, जिसको आप पढ़ के समझ सकते हो कि समाज के उन लोगों को रोजगार प्रदान करना जो अभी इच्छुक होते हुए भी रोजगार में नहीं लगे हुए हैं। भारत में देखा जाए तो सबसे बड़ी समस्या जो है बेरोजगारी की है, और जब तक बेरोजगारी खत्म नहीं होगी देश की अर्थव्यवस्था सुधरने वाला नहीं है। इवन देखें तो उत्पादन वृद्धि करना जिससे राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय में भी वृद्धि हो सके। भारत की जो प्रति व्यक्ति आय है बहुत ही चिंता का विषय है और इसमें जो है हम औद्योगिकरण के कारण ही विकसित कर सकते हैं। उसके पश्चात देखें जनजीवन के रहन सहन के स्तर को ऊँचा उठाना, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि जनजीवन के रहन सहन के स्तर को ऊँचा उठाना भी औद्योगिकरण का सबसे प्रमुख लक्ष्य है, उद्देश्य है।
उसके पश्चात देखें तो समाज के दरिद्रता, गरीबी और अंधविश्वास को दूर करना भी कई हद तक बहुत ज़रूरी है और ये सब औद्योगिकरण के कारण ही संभव हो सकता है। आज भी हमारे समाज में दरिद्रता, गरीबी और अंधविश्वास ने अपनी जो है घर कर लिया है और इसको दूर किए बिना जो है हम अपने आप को जो है प्रगतिशील या विकसित राष्ट्र में नहीं विकसित हो सकती। कहते हैं विदेशी विनिमय की व्यवस्था जिससे निर्यात में स्थिरता बनी रहे, यानी देखा जाए तो आयात निर्यात विदेशों से करना भी महत्वपूर्ण है और ये तब संभव होगा जब हम औद्योगिकरण को प्राप्त करेंगे। यानी देखा जाए तो औद्योगिकरण कई मायने महत्वपूर्ण भी है और ज़रूरी भी है और समय की ये मांग भी है। अब देखिए इन सब बातों को जो है कैसे कुछ कमियाँ हैं उनको हम कैसे दूर कर सकते हैं, तो इसी बात पे हम आगे एनालाइज करेंगे। आगे देखें तो हमारे समक्ष आया है औद्योगिकरण के दुष्परिणामों को रोकने का उपाय। देखिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक रहेगा कि औद्योगिकरण के दुष्प्रभाव परिणामों को हम कैसे रोक सकते हैं, कि रोकना ही सबसे महत्वपूर्ण यहाँ पर बात बनता है, क्योंकि औद्योगिकरण आज के समाज की एक महत्वपूर्ण अंग है। अगर हम औद्योगिकरण को ख़त्म कर दे, समाप्त कर दे, तो हमारा जनजीवन नहीं चल सकता, क्योंकि इतनी बड़ी जनसंख्या को जो है हर चीज़ उपलब्ध कराना औद्योगिकरण के कारण ही संभव हो सकता है। इसलिए हम औद्योगिकरण के जो है कुछ दुष्प्रभावों को जो है हम रोकने का उपाय सोच सकते हैं। देखा जाए तो सर्वप्रथम लोगों के स्वास्थ्य मनोरंजन की व्यवस्था की जाए ताकि वो मद्यपान और वेश्यावृत्ति जैसे बुरे व्यवसायों से बचे रहें। तो ये पहला पॉइंट यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण बात की तरफ इशारा किया है कि ऐसे जो है मनोरंजन हम उपलब्ध कराएँ जिससे हम जो है देश में हो रहे वेश्यावृत्ति और मद्यपान को जो है बुरे व्यवसायों से बचे रहें। देखा जाए तो मद्यपान अगर देखा जाए शराब की बातें तो ये सरकार पे डिपेंड करता है, क्योंकि सरकार ही इसको प्रोत्साहित करती है। लेकिन वेश्यावृत्ति जो होती है लोगों की अपनी सोच होती है और इसके जो है बड़े लोग जो होते हैं इसमें संलग्न होते हैं, तो उनको जो है कड़ाई से पालन करने से ही वेश्यावृत्ति जो है हमारे समाज से हट सकती है। इवन देखा जाए तो बेरोज बेरोजगारी को रोकने के लिए लघु और कुटीर उद्योग समुचित प्रोत्साहित दिया जाए। कहते हैं भारत पहले एक लघु और कुटीर उद्योगों पर चलाई जाती थी, आज भी हमें लघु उद्योग और कुटीर उद्योगों की ज़रूरत है। औद्योगिकरण के साथ साथ जो है लघु उद्योग और कुटीर उद्योग का प्रोत्साहन करना देश की प्रगति करने के बराबर है। इसलिए सरकार को लघु उद्योग कुटीर उद्योग को जो है प्रोत्साहित करके ही हम इस दुष्परिणामों को जो है रोका जा सकता है। इवन देखें तो श्रमिकों के बच्चों को पढ़ाने हेतु शिक्षा की उचित व्यवस्था भी की जाए। लेकिन देखा जाए तो बड़े-बड़े शहरों में आजकल को जो नीतियाँ बदल रही है, इसमें श्रमिक के बच्चे शिक्षित नहीं हो रहे हैं। कारण क्या है? सरकार की कुछ नीतियाँ हैं जो कि देश को बर्बाद करने में लगा हुआ है। आपने देखा ही होगा कि यहाँ पर जो मुफ्त शिक्षा दी जाती है, जो बड़े स्कूलों में बच्चों को मुफ्त एडमिशन करवाए जाते हैं, उसमें जो रूल रेगुलेशन बदली गई है वो देश के लिए और भविष्य के लिए दोनों ही सरकार की तरफ से गलत उठाया गया कदम है, क्योंकि इसके अंतर्गत सिर्फ वो एक किलोमीटर के दायरे में वाले बच्चों को लेते हैं। तो कहते हैं मजदूर के बच्चे तो कहते हैं झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं, बड़े बड़े स्कूलों के सामने अगर उनका झोपड़ी होगा तो वो कैसे संभव हो पाएगा। लेकिन सरकार ने तो यही प्रावधान कर दिया है कि सिर्फ एक किलोमीटर के दायरे में जो बच्चे हैं ई डब्ल्यू कैटेगरी में आते हैं उनको लिया जाए, लेकिन एक किलोमीटर के दूर ही गरीब बसते हैं। तो सरकार की ये नीति बहुत ही बेचीदा है और देश कल्याण के लिए तो हो ही नहीं सकता। ये देश की बर्बादी का एक सबसे बड़ा जो है सरकार का फैसला है, जिसको सरकार को बदलना चाहिए, सोचना चाहिए और एनालाइज करने की आवश्यकता है। देखा जाए तो आगे हम करें उद्योग का विकेंद्रीकरण किया जाए, जितना हो सके उद्योग को विकेंद्रीकरण किया जाना जरूरी है, यानी इसको सेंट्रल के साथ लगाना जरूरी है। सभी बड़े कारखानों को केवल एक ही स्थान पर न स्थापित किया जाए, अतुल उन्हें ग्रामीण क्षेत्र में भी लगाया जाए। ऐसे ग्रामीण क्षेत्रों में यातायात एवं संचार की बेहतर सुविधाएँ उपलब्ध कराई जाए, जिससे ग्रामीणों के शहरों की तरफ पलायन को रोका जा सके। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट है। आज गाँव से लोग इसीलिए शहर की तरफ पलायन कर रहे हैं क्योंकि गाँव में उनको हर चीज़ सुविधाएँ नहीं मिल पा रही है, इसलिए वो शहरों की तरफ जो है पागलों की तरह भाग रहे हैं कि यहाँ पर कुछ भी नहीं है। अगर सरकार अगर गाँव में उद्योग का विकास कर दे तो ये लोग जो है गाँव से शहरों की तरफ विकास नहीं जाएँगे, पलायन नहीं करेंगे, जिससे शहरों में भी स्थिति सही बनी रहेगी और गाँव में भी स्थिति सही बनी रहेगी। तो सरकार को यहाँ पर सही कदम उठाने की आवश्यकता है। अगली पॉइंट की तरफ अगर बात करें, नगरों का विकास योजना वृद्धि तरीकों से किया जाए, यानी नगरों का विकास जो हो रहा है उसको सिस्टमेटिक किया जाए और नगरों के सटे हुए गाँव जो है पिंड है उनमें शहरीकरण न किया जाए, क्योंकि इससे जो है जोत का ज़मीन खत्म हो जाता है, जिससे जो जनसंख्या का जो भार बढ़ रही है उनको जो है अन्य जो है प्रोवाइड्स नहीं किया जा सकता। तो नगरों का विकास योजना वन तरीकों से किया जाए जिससे जो हमारे देश पर अधिक प्रभाव न पड़े। औद्योगिकरण के कारण उत्पन्न निवा, निवास की समस्या से निपटने हेतु आवास की समुचित व्यवस्था किया जाए। मलिन बस्तियों की सफाई कर उनकी समुचित विकास किया जाए। लेकिन ये काफ़ी महत्व रखेगा कि जो बस्तियाँ हैं जो बन चुकी है उनको सफाई और साफ सुथरे बनाए जाएं, जिससे वहाँ पर बीमारियाँ न फैल सकें। श्रमिकों को सामाजिक एवं आर्थिक सुरक्षा प्रदान किया जाए और उनके कार्य की दशाएं निर्धारित भी किया जाए। तो ये सारी महत्वपूर्ण बात है यहाँ पर। यानी देखा जाए तो औद्योगिकरण अगर निष्कर्ष के रूप में देखें हम तो औद्योगीकरण काफ़ी महत्वपूर्ण है और आज की समाज की ज़रूरत है, लेकिन कहते हैं ज़रूरतों के बीच में हमने अपने आप को भी सुरक्षित रखना है, पर्यावरण को भी सुरक्षित रखना है, जीव जंतु को भी सुरक्षित रखना है, क्योंकि हम औद्योगीकरण के कारण कहीं ये ना भूल जाएँ कि प्राकृतिक हमारे लिए कुछ भी नहीं है। आज सबसे अधिक नुकसान औद्योगीकरण के कारण हो रहा है तो वो प्राकृतिक का हो रहा है, प्राकृतिक में रह रहे जीव जंतु का हो रहा है, क्योंकि उनका आश्रय छीना जा रहा है, उनका जो है आए दिन वो तकलीफ़ों से गुजर रहे हैं। और शायद ये बात भारत सरकार भी नहीं समझती और विश्व के सरकार भी नहीं समझ पा रही है। और इनको समझना है कि हम तभी हम हैं जब जीव जंतु है, हमारा अस्तित्व तभी है जब ये पेड़ पौधे हैं। देखा जाए तो यहाँ पर औद्योगीकरण हर क्षेत्र में बहुत ही काफ़ी महत्वपूर्ण है, लेकिन महत्वपूर्ण तब बनती है जब कि लोगों का और सरकार का साथ रहे। कहते हैं हमें औद्योगीकरण के जो आड़ में जो है हर चीज़ों को भूलना नहीं चाहिए, हर बातों को समक्ष रखना चाहिए। सरकार को कदम उठाना चाहिए कि जो गांव है उसमें औद्योगीकरण का विकास किया जाए, उद्योग का विकास किया जाए और जो लोग पलायन कर रहे हैं उनको रोका जाए। पलायन करते हुए लोगों को अगर रोक दिया जाए तो इससे ये होगा कि शहर में इसका दबाव कम पड़ेगा और शहर में दबाव कम पड़ेगा तो गांव का भी विकास होगा और शहर का भी विकास होगा। इससे हमारा भारत देश एक विकसित बन जाएगा। तो ये सब काफ़ी महत्वपूर्ण बात है दोस्तों। इसी के साथ हमारा ये टॉपिक जो है ख़त्म हो जाता है, जो काफ़ी महत्वपूर्ण था। आगे का टॉपिक और भी महत्वपूर्ण आपके लिए बनेगा, जिसमें हम और भी टॉपिक पे जो महत्वपूर्ण होगा उसमें विचार करेंगे, उसको एनालाइज करेंगे। तो आप बने रहे Tripan study centre के साथ और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि Tripan study centre एक ही बात आपसे समक्ष रखता है कि शेयर कीजिए, हर एक बच्चों तक इस वीडियो को पहुंचाइए, जिससे वो भी इस वीडियो को देख सके, समझ सके, एनालाइज कर सके। क्योंकि Tripan study centre का वीडियो सिर्फ शिक्षा के लिए ही नहीं है, आपको एक अच्छा नागरिक बनाने के साथ साथ देश की सेवा के लिए भी महत्वपूर्ण बनता है। क्योंकि यहाँ पर हर बातों को समझाया जाता है। कहते हैं बच्चों को सिर्फ किताबी बातें समझ नहीं होनी चाहिए, हमारे जीवन के हर एक पहलू को समझना ज़रूरी है। और ये सब Tripan study centre पे ही उपलब्ध है और कहीं उपलब्ध नहीं है। और इसीलिए आप जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए। शेयर कीजिएगा, जिन बच्चों का टॉपिक भी नहीं होगा वो भी बहुत बातें यहाँ से समझ सकते हैं और ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। तो सोचिए नहीं, शेयर कीजिए। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है और चाहते हो कि और भी वीडियो आपको इसी प्रकार प्राप्त होता रहे और समझते रहो, तो जरना सी बात है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब कीजिएगा तभी जो है आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। और आपको पता ही होगा कि Tripan study centre eighth class से लेकर एमए तक के बच्चों के लिए एक महत्वपूर्ण प्लेटफॉर्म तैयार किया हुआ है। तो ये आपके लिए ही है, इसे सब्सक्राइब कीजिए और Tripan study centre जुड़ जाइए। सोचिए नहीं, अभी सब्सक्राइब कीजिए।